हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है blender 3.4 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टैप कर देना है ब्लेंडर। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ब्लेंडर का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको होम पेज पे भी दिख जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड ब्लेंडर, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा डाउनलोड, इसके ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हैं। दोनों में से कहीं भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा डाउनलोड blender 3.4। यही आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है। हो सकता है आप जिस डेट में इसको आप डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हैं उस डेट में यहाँ पे इससे ऊपर वाला वर्जन आ गया हो, तो आपको क्या करना है, आपको ऊपर वाला वर्जन ही डाउनलोड करके जो भी लेटेस्ट होगा उसको डाउनलोड करके सेम तरीके से आपको इंस्टॉल कर लेना है। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी इसको सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्रॉपर्टी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा। करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉल दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, या तो आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो इसको डिलीट करना है तो यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे जो इंस्टॉल किया है प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर को आपको ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आपके केस में यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आप यहाँ पे सर्च पे क्लिक करके भी आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक करके इसको आपको ओपन कर लेना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। यहाँ पे आप अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख जाएगा शॉर्टकट, यहाँ पे आपको कौन सा शॉर्टकट चाहिए यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे सिलेक्शन किधर चाहिए, लेफ्ट चाहिए या राइट चाहिए, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सेपरेट चाहिए, प्ले करने के लिए चाहिए क्या है, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। थीम कौन सा चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। आप लोगों को भी मालूम है ये बहुत सारा चीज के लिए यूज होता है, या इसको आप एडिटिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं, VFX के लिए यूज कर सकते हैं, 2D animation के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये मल्टीपर्पज के लिए यूज होता है। तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, आपको किसके लिए यूज करना है उसके हिसाब से यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सेलेक्ट करते हैं, इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.